गाइज आज के क्लास में हम समझने वाले हैं cpu के बारे में। Let's begin the show. So जैसा कि आपको इंट्रो से पता चल ही गया होगा कि आज बात होने वाली है cpu के बारे में। तो cpu को मैं थोड़ा ज़रा आपको दिखा दूं। ये है हमारा cpu, कुछ इस तरीके का cpu I guess आपको दिख रहा होगा। एंड अगर नहीं भी दिख रहा तो आप इस साइड से देख लो, ये अपना दूसरा कैमरा इधर है ही। तो ये मेरा कुछ cpu है, कुछ इस तरीके से इंटेल का कोर आई सेवन डबल सेवन डबल जीरो ये cpu है। अभी अभी मैंने इसको थोड़ा साफ किया है एंड ये कुछ इस तरीके से दिखता है। पीछे से कुछ इस तरीके की गोल्ड प्लेटिंग की गई है इसके ऊपर एंड आगे से कुछ इस तरीके का टेक्सचर है। एंड जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि जो सी पी यूज़ होते हैं उनके ऊपर इनग्रेव किया होता है, वैसे इसके ऊपर भी इनग्रेव किया हुआ है, जो इसका नाम एंड जो मॉडल नंबर है वो सारी चीज़ें। तो मैं आपको थोड़ा पढ़ के बताता हूँ कि इसके अंदर लिखा क्या गया है। तो ज़रा आप इधर देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले इन्होंने लिखा है आई सेवन डबल सेवन डबल जीरो, वो तो सब, खैर सबको पता है। इसके ऊपर इन्होंने लिखा है इंटेल कोर आई सेवन, यानी कि ये बताना चाहते हैं कि ये आई सेवन Processor है। एंड उसके नीचे आई सेवन डबल सेवन डबल जीरो लिखा हुआ है क्योंकि इसका मॉडल नंबर है, आप कह सकते हो। उसके बाद कुछ चीज़ें लिखी हुई है, three point sixty gigahertz S R double three eight. Basically ये जो स्पीड होती है सी पी यूज़ की उसके बारे में डिनोट करता है। जो cpu की स्पीड्स होती है आज के स्टैंडर्ड्स के हिसाब से गीगाहर्ट्ज़ में होती थी, पहले मेगाहर्ट्ज़ में होती थी। गीगाहर्ट्ज़ और मेगाहर्ट्ज़ क्या होते हैं उनके बारे में कभी और बात करेंगे, क्योंकि वो आप इस तरीके से समझ लो एम बी और जी बी जितना फ़र्क है उन्होंने उनके अंदर। एम बी एक अलग डेटा टाइप है एंड जी बी एक अलग टाइप है, उसी तरीके की ये चीज़ है, ठीक है। सो ये था हमारा इस तरीके से। उसके बाद थ्री सिक्सटी गीगाहर्ट्ज़ यानी कि आप समझ सकते हो कि कुछ इतनी पावर ये ड्रॉ करता था थ्री सिक्सटी। एंड अगर आप कोई और लेटेस्ट जनरेशन का Processor देखोगे तो वो four fifty, five sixty, five gigahertz, five gigahertz वैसे नहीं होते, उसका कुछ ना कुछ डेसिबल नंबर्स तो होते ही हैं उसके पीछे, ठीक है। उसके बाद इधर नीचे लिखा हुआ है L seven zero one D R two six, ये बेसिकली इसका सीरियल नंबर है इस Processor का कि ये कौन सा Processor है। एंड ये हर एक Processor पे अलग अलग दिखता है। ये इंटेल के Processor है तो इसमें ये दिख, दिख रहा है इस तरीके से, ठीक है। सो ये मेरा बहुत ही पुराना सा Processor है जैसा कि आप देख सकते हो। पीछे की साइड अगर हम थोड़ा इसको पलटाए तो पीछे की साइड आपको एकदम गोल्ड प्लेटेड जो थ्रेड्स हैं वो देखने को मिलेंगे एंड बीच में आपको कुछ पीसीबी टाइप का चीज़ें देखने को मिलेगी। बेसिकली जो बीच में जो चीज़ें होती है उसके अंदर कैलकुलेशन होती है एंड कोर्स एंड थ्रेड्स का मिक्सचर होता है। ये जो थ्रेड्स आपको दिख रहा है गोल्ड प्लेटेड, ये सारे के सारे थ्रेड्स जो हमारा motherboard होता है, जो कि मैंने आपको पिछले वीडियो में दिखाया था, अगले वीडियो में हम उसको डिटेल में समझेंगे, उसके अंदर हम इसको डालते हैं एंड motherboard के थ्रेड्स के साथ ये थ्रेड्स मैच होने चाहिए। अब इसके ऊपर भी एक टेक्निक है इसको मैच करने की भी। आ, आपका motherboard जो होता है, motherboard और cpu दोनों के साइड में कॉर्नर में एक ऐसा ट्रायंगल होगा, इस तरीके का ट्रायंगल, ये कुछ इस तरीके से देख रहे हो, इधर डॉट है, इधर डॉट है, इधर भी डॉट है, इधर सिर्फ एक ट्रायंगल है। तो ये ट्रायंगल और जो motherboard का ट्रायंगल होता है उन दोनों को जब तुम मैच करोगे तो तुम्हारा जो cpu होगा वो अच्छे से सॉकेट में आ जाएगा एंड जो प्रोसेसिंग, जो थ्रेड्स और जो कोर्स का मिलाप होगा वो अच्छे से हो पाएगा एंड आपका cpu अच्छे से लॉक हो जाएगा motherboard के अंदर। And at the end of the video मैं आपको बताऊंगा डाल के कि किस तरीके से हम cpu को रखते हैं।
एंड इसके ऊपर जो आप देख रहे हो, आपको ये थोड़ा सा गंदा लग रहा होगा अभी, बट ये गंदा नहीं है। इसके ऊपर थर्मल पेस्ट अप्लाई की गई थी। थर्मल पेस्ट बेसिकली एक पेस्ट आती है जो थर्मल एनर्जी को कंडक्ट कर देती है, यानी कि जब हम एयर कूलर या फिर वाटर कूलर लगाते हैं तो जो उसकी कॉपर की जो प्लेट होती है वो थर्मल पेस्ट से सीधा इधर जो मेटल है इसका, इसके ऊपर चिपक जाती है, ताकि जो थर्मल कूलिंग हो, यानी कि जो इसकी हीट कूलर को मिले, वो चीज़ें बहुत ही अच्छी हो जाती है थर्मल पेस्ट की वजह से। तो थर्मल पेस्ट का इसीलिए हम यूज़ करते हैं। इसका भी एक सोल्यूशन है, अगर आपको इसको क्लीन करना हो तो ये और भी ज़्यादा अगर आपका ख़राब हो चुका हो, या फिर कई बार ऐसे केसेस होते हैं कि कई सी पी यूज़ के ऊपर थर्मल पेस्ट एकदम सूख जाती है, चिपक जाती है, तो तब तुम क्या कर सकते हो पता है, तुम्हारे पास जो कान साफ करने की जो ईयर ड्रम्स की होती है वो ले सकते हो। एंड उसके बाद आइसोप्रोपिल अल्कोहल की एक बॉटल आती है, ninety six percent, I don't know कितना होता है वो, बट वो एक बॉटल आती है, उससे तुम इसको क्लीन कर सकते हो। एंड हाँ, इससे कोई आपको शॉर्टिंग का दिक्कत नहीं है, क्योंकि जो आइसोप्रोपिल अल्कोहल होता है वो थर्मल एनर्जी को कंडक्ट करता है नहीं है, जैसे कि हमारा पानी कंडक्ट करता है। अगर पानी के बीच में दो तार लगा दो तो बिजली पानी के अंदर से भी दूसरे तार पर जाएगी, बट आइसोप्रोपिल अल्कोहल ऐसा नहीं करता। तो आइसोप्रोपिल अल्कोहल आप इसके ऊपर डाल सकते हो या फिर इसको या इसके अंदर डाल दो तो ये एकदम क्लीन हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ हमारा मदर Processor है। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ये क्या काम करता है। ये इतनी सी छोटू सी डिवाइस हमारी सारी चीज़ें चलाती है, हमारी विंडोज़, हमारा क्रोम, हमारी गेम्स और पता नहीं क्या क्या, दस पंद्रह सॉफ्टवेयर अगर मैं डेली यूज़ करूँ उनके नाम दूँ तो मैं सबसे पहले तो प्रीमियर प्रो चलाता हूँ, then Photoshop, Google Chrome, V S Code, PyCharm, इतने सारे सॉफ्टवेयर सिर्फ इतनी नन्ही सी जान पे चलते हैं, इतनी सी। एंड अगर आप बहुत ही अगर एप्पल वाली फीलिंग में जाओगे तो एप्पल के जो चिप्स होते हैं ना, जो नैन चिप्स लगाए होते हैं, वो इससे भी छोटे होते हैं, इससे भी छोटे होते हैं। खैर अभी उनके बारे में बात नहीं हो रही है, अभी हम जनरल computers के बारे में बात कर रहे हैं। एंड एप्पल तो हमेशा अलग ही निकलता है, सो उसको अभी हम साइड रखेंगे। बट ये चीज़ बतानी ज़रूरी थी कि यार किस तरीके से हमारा Processor दिखता है, क्या-क्या चीज़ें होती है, किस तरीके से थ्रेड्स होते हैं इसके अंदर, किस तरीके से कोर्स होते हैं, सारी चीज़ें आपको समझना ज़रूरी है। एंड हमेशा एक चीज़ याद रखना कि अगर आप ये Processor लगा रहे हो तो अगर आपके पास motherboard में से अगर आपने निकाला है तो उसी motherboard में रखना, क्योंकि अगर आपको कुछ इस तरीके से इसको रखोगे तो ये जो इसके थ्रेड्स होंगे गोल्ड प्लेटेड वो बैंड हो जाएंगे। एंड जब ये बैंड हो गए तो ये Processor किसी काम का नहीं रहेगा, इसको फेंकना पड़ेगा। या तो फिर आप इसको उल्टा रख दो, या फिर आप इसको इस तरीके से सीधा रखो, या फिर motherboard में लगा रख दो वापस, भले ही वो motherboard ख़राब हो बट वो इसकी जो पिन्स होती है छोटी छोटी उनको बचा के रखेगा। तो ये चीज़ दिमाग में रखना अपनी, कभी भी Processor निकालो निकालो आराम से निकालो, कोई दिक्कत नहीं है, बट उसको motherboard में रखो, या फिर अगर तुमने जो नया पीसी बनाया उसके साथ तुम्हें जो बॉक्सेस मिले थे processors के, उसके अंदर भी रख सकते हो। उसके अंदर भी आपको एक इतनी सी छोटी सी चीज़ आती है, उसके अंदर आप Processor को रख सकते हो ताकि इसकी पिन्स को कुछ डैमेज ना हो, ये सही की सही रहे। सो ये था हमारा Processor. अब मैं आपको दिखाता हूँ कि हम motherboard में किस तरीके से इसको लगाते हैं एंड किस तरीके से उसको लॉक करते हैं। तो चलते हैं, इसको देखते हैं। ऑलराइट गाइस, सो मैंने अभी थोड़े कैमरास के एंगल वगैरह चेंज कर लिए हैं। आप इधर से भी देख सकते हो, इधर से भी देख सकते हो, दोनों तरफ मैंने कैमरास लगा दिए।
अब मैं आपको CPU दिखा दूँ मेरा कुछ इस तरीके से, ताकि आपको ये CPU दिख जाए। तो ये मेरा कुछ CPU कुछ इस तरीके से है एंड इसको अभी हम लगाएंगे इधर, ठीक है। तो मैं अभी आपको इस साइड से भी दिखा दूँ कि ये CPU कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो ये जो हमारा motherboard होता है बेसिकली, अभी नेक्स्ट वीडियो में मैं इसको फुल्ली दिखाऊंगा कि motherboard किस तरीके से दिखता है, बट अभी आप इस, इस तरीके से देख लो कि motherboard किस तरीके से दिखता है। अभी हम क्या करते हैं, ये जो मेन सॉकेट होता है कुछ इस तरीके का सॉकेट दिखता है, ठीक है। तो इस तरीके के सॉकेट के अंदर हमारे पास एक पिन होती है। पिन वैसे मेरे पास है नहीं, अभी खो गई है, बट जब मिलेगी तो तब मैं आपको दिखा दूंगा कि किस तरीके की पिन होती है। बट उस तरीके की पिन के अंदर ये कुछ CPU टाइप का एक कैप होता है। कैप के कैप को निकालना पड़ता है सबसे पहले हमें इधर से। कैप निकल जाए फिर ये कुछ इस तरीके से खुला खुला सा माहौल लगता है। अब तुम लोग मेन पार्ट को देखना ज़रूर। मेन पार्ट क्या है पता है? ये जो हमारा ट्रायंगल है कुछ इस तरीके का, जो मैंने आपको दिखाया था ट्रायंगल, वो इधर भी बना हुआ है। जब मैं आपको जूम इन करके दिखाऊंगा तब आपको पता चलेगा। ये जो आप डॉट देख रहे हो ना इधर, आप ये आप डॉट देख रहे हो, ये और ये ट्रायंगल, ये दोनों मैच हो जाने चाहिए। ये दोनों जब मैच हो जाएंगे तब हम कुछ इस तरीके से CPU को इधर रख सकते हैं। ये हमारा CPU टाइटली प्लेस हो चुका है। अब देखो, अब CPU हिले डुलेगा नहीं, एकदम सेम जो पोजीशन है उसकी वहीं पर ही रहेगा, ठीक है। तो अब अगर मैं इसको बंद कर दूँ कुछ इस तरीके से, एंड मैं थोड़ा इसको जो, जो इसका स्क्रू है उसको थोड़ा सा इस तरीके से रखता हूँ ताकि अच्छे से बंद हो जाए। मैं थोड़ा इसको पीछे ढकेलता हूँ। एंड जब तुम चीप motherboard यूज़ करते हो तब कुछ ऐसी दिक्कतें आती है, बट जो एक्सपेंसिव वन होते हैं उनमें कोई दिक्कत नहीं आती है। पीछे खींचने के बाद तो मैं इसको इस तरीके से प्लेस करना है कि ये कुछ इस तरीके से आ जाए, ठीक है। इस तरीके से आने के बाद तुम्हें ये जो पिन है सिर्फ उसको थोड़ा ज़ोर लगाना है, थोड़ा सा ज़ोर लगाना है, चिंता नहीं करना है कि ये टूटेगा कि नहीं, नहीं टूटेगा ये, सिर्फ इसको इस तरीके से हुक में डाल देना है। That's it. इतना काम जब तुम करोगे तो तुम्हारा जो CPU है वो motherboard में सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा। एंड कुछ इस तरीके से तुम अपना CPU अच्छे से प्लेस कर सकते हो। अब इसके ऊपर थर्मल पेस्ट का भी तुम यूज़ कर सकते हो। थर्मल पेस्ट किस तरीके से डालना है, क्या करना है, वो हम इस कोर्स के एंड में ज़रूर देखेंगे कि किस तरीके से थर्मल पेस्ट डालना है, क्या चीज़ें करनी है। तो इसकी चिंता तुम लोग मत करना, बट हाँ इस तरीके से तुम CPU को motherboard के ऊपर लगा सकते हो। Alright everybody, so I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा एंड समझ में आएगा कि किस तरीके से हमने इस motherboard के अंदर, ये थोड़ा सा चुभ रहा है, बट इस motherboard के अंदर CPU को लगाया एंड किस तरीके से CPU क्या काम करता था वो देखा। सो, अच्छा लगा होगा ये वीडियो, मैं आशा करता हूँ आप लोगों से। अगर कोई चीज़ रह गई हो या फिर सजेशन देना तो कमेंट्स में ज़रूर बताना मुझे, एंड लाइक कर देना ये वीडियो, ज़रूर से लाइक करो, इतनी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं तो लाइक तो करना ही पड़ेगा। सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसी और वीडियोस को देखने के लिए। नीचे लिंक दिया हुआ है प्लेलिस्ट का, जाके उसको चेकआउट ज़रूर करना, उसके अंदर सारी की सारी वीडियोज़ ऐड होगी, तो जाकर ज़रूर चेकआउट करना। आज के इस क्लास के लिए इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे नई क्लास में, नई वीडियो में, नई एनर्जी के साथ। तब तक के लिए स्टे ट्यून।
No way.